Children, today I'll start your new topic operations on measures of time. इसके अंदर हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन दोनों ही सीखेंगे कि जो हमारा टाइम होता है उसके अंदर हम एडिशन और सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं। So first I will teach how you have to do addition. Addition का एक सम लिखा है मैंने six hours forty five minutes और eleven hours thirty nine minutes को आपको ऐड करना है। तो बेटा आप बहुत ध्यान से देखिए, ये आपकी सिंपल एडिशन की तरह नहीं है, इसके कुछ रूल्स हैं वो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले डायरेक्ट आंसर यहाँ नहीं लिखेंगे, आप सिंपल ऐड करेंगे। फाइव और नाइन आपका हो गया फोर्टीन, तो फोर्टीन का फोर और वन ऊपर कैरी जाएगा, तो फोर और वन फाइव और थ्री कितना हो गया एट, कितना हो गया आपका एट। देखिए इधर आपका आ गया एटी फोर मिनट्स। तो 84 मिनट्स आपको ये बात ध्यान रखनी है कि आपका 60 से नीचे ही इधर नंबर आना चाहिए। 59 तक अगर आता है तो वो आप लिख सकते हैं, जहां भी 60 आ जाएगा तो वो आपका वन आवर हो जाएगा। तो ये आपका 84 मिनट्स है। तो आप इसको कैसे लिखेंगे, आप सोचेंगे कि इस, अगर आप 84 को स्प्लिट करेंगे मतलब 60 तो आपको लिखना है, तो 60 के अंदर आप क्या ऐड करेंगे कि 84 आ जाए, 24। तो देखिए ये हो गया मेरा 60 प्लस 24। 84 को मैंने कैसे लिखा, 60 प्लस 24। अब जो ये 60 मिनट हैं वो क्या हो जाएंगे, वन आवर। क्या हो जाएंगे, वन आवर। और 24 तो हमारे मिनट्स ही रहेंगे। ध्यान से सुनिए, जो आपका 84 मिनट्स आया तो हमारा क्या है, जो मिनट्स के नीचे सिर्फ 59 मिनट्स तक ही हमारी डिजिट आनी चाहिए। अगर उससे ज्यादा आएगी, 60 आएगी, तो 60 मिनट्स मीन्स वन आवर, तो वो आपके आवर्स वाले नंबर्स के ऊपर चला जाएगा ऐड होने के लिए। अब हमारे पास आया 84 मिनट्स, तो 84 मिनट्स में आप पहले तो 60 लिखेंगे। 60 इसलिए लिखा क्योंकि ये वन आवर हो जाता है, तो पहले 60 तो आपको लिखना है प्लस जो भी एक्स्ट्रा है, तो 60 में क्या ऐड करेंगे कि 84 आ जाए, 24। तो मैंने इसको लिख दिया 84 को 60 प्लस 24 मिनट्स, तो ये हो गया आपका वन आवर और 24 मिनट्स। तो अब आप क्या करेंगे, देखिए इधर आप लिखेंगे 24 मिनट्स, क्योंकि मिनट्स का कॉलम है तो मिनट्स के नीचे सिर्फ आप 24 मिनट्स लिखेंगे, और ये जो आपका वन आवर है ये यहाँ पर ऐड होने के लिए चला जाएगा, क्योंकि इधर आवर वाले नंबर्स हैं सारे, तो जो वन आवर है वो इधर चला जाएगा। अब आप इसको ऐड करेंगे, six and one seven and one eight और इधर वन का वन, तो ये हो गया आपका जो टाइम हो गया वो हो गया eighteen hours and twenty four minutes. अब आप सब्ट्रैक्शन देखिए, सब्ट्रैक्शन के सब्ट्रैक्शन के अंदर भी आपको कुछ रूल्स का ध्यान रखना है कि आप कैसे सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब सबसे पहले आप मिनट्स में चेक कर लीजिए, हमें ऊपर सब्ट्रैक्शन में बड़े नंबर चाहिए होते हैं बेटा, तो आप चेक कर लीजिए। सिक्स में से फाइव इजिली सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो इधर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
अब ऊपर टू है, नीचे फोर है, तो ऊपर छोटा नंबर है, इस नंबर को क्या करना है, बोरो करना है। तो अब जब देखिए ये है मिनट्स और ये है आवर्स। अब जब मिनट आवर्स से बोरो करेंगे, अगर ये फाइव होगा तो ये वन आवर देगा। इधर कितने आवर देगा, वन आवर देगा। लेकिन वन आवर्स में हमें इधर लिखना है मिनट्स में, तो वन आवर्स में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी। तो यानी आपके ट्वेंटी सिक्स मिनट्स के अंदर सिक्सटी मिनट्स ऐड हो जाएंगे और ये आपके हो जाएंगे एट्टी सिक्स मिनट्स। दोबारा सुनिए, इधर है आपके मिनट्स, इधर है आपके आवर्स। सबसे पहले आप मिनट्स को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखेंगे ऊपर बड़ा नंबर होना चाहिए। सिक्स में से फाइव इजीली सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इधर देखिए टू है और नीचे फोर है, तो टू तो छोटा नंबर है, हमें इस नंबर को बोरो करने की जरूरत पड़ेगी, राइट। तो अब जो मिनट्स हैं वो आवर्स से बोरो करेंगे। जब आवर्स देंगे तो ये इधर से वन ही देगा। जो ये फाइव हो गया तो इसने अपना वन आवर मिनट्स को दे दिया, लेकिन ये मिनट्स हैं तो वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स। तो आपके ट्वेंटी सिक्स के अंदर सिक्सटी मिनट्स ऐड हो जाएंगे और आपका आ जाएगा एटी सिक्स। अब आपका नया नंबर आ गया एटी सिक्स। अब आप सिक्स में से फाइव माइनस करेंगे आपका आएगा वन, और आप एट में से फोर माइनस करेंगे आपका आएगा फोर, और फाइव में से फोर माइनस करेंगे आपका आएगा one hour. One hour, not hours. Look at question number three of exercise ten E. Mukesh takes forty five minutes to walk to school. Mukesh एक लड़का है, वो स्कूल तक जाने के लिए फोर्टी फाइव मिनट्स लेता है and thirty five minutes to reach home from school by bus. और फिर स्कूल से अपने घर जाने तक के लिए वो लेता है थर्टी फाइव मिनट। और वो स्कूल से घर कैसे जाता है, बस से। So how long do the two journeys take, आपको बताना है जो उसकी स्कूल, घर से स्कूल और फिर स्कूल से घर तक की दोनों जर्नीज हैं, जो दोनों डिस्टेंस ट्रेवल करता है उसके लिए वो कितना टाइम लेता है। तो सिंपल क्वेश्चन है, आपको ऐड करना है। The solution forty five minutes और थर्टी फाइव मिनट्स को ऐड करना है। तो पहले आप नीचे ऐड करेंगे, डायरेक्ट आंसर नहीं करेंगे। तो फाइव और फाइव को ऐड किया, टेन आया, टेन का नीचे जीरो, ऊपर वन कैरी चला गया। Four and one five, five के अंदर थ्री ऐड करा आपने, आ गया एट। अब मैंने आपको बताया था कि सिक्सटी से ज़्यादा, फिफ्टी नाइन से ज़्यादा नहीं आना चाहिए, तो क्योंकि अगर सिक्सटी आ जाएगा तो वो वन आवर हो जाएगा। अब ये है आपका एट्टी, तो आपको इसको कैसे स्प्लिट करना है, सिक्सटी प्लस ट्वेंटी, राइट। अब सिक्सटी तो आपका क्या हो गया, वन आवर हो गया, और रिमेनिंग ट्वेंटी मिनट्स मैंने इधर लिख दिए, तो टोटल टाइम हो गया one hour and twenty minutes.
Look at question number four. A bus takes 4 hours 42 minutes to go from city A to city B. मतलब एक बस है जो सिटी ए और सिटी सिटी ए से सिटी बी में जाती है तो वो फोर आवर्स और फोर्टी टू मिनट्स लेती है। While a train takes three hours fifty minutes to do the same journey. और अब उसकी जगह अगर बस की जगह ट्रेन इसी डिस्टेंस को ट्रैवल करती है, यही जर्नी करती है, तो वो लेती है थ्री आवर्स और fifty minutes. How much more time does the bus take than the train for the same journey. अब आपको अब आपको यहाँ तो ये पता लग रहा है कि बस ज़्यादा टाइम ले रही है, तो वो क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि जो बस है वो ट्रेन से कितना ज़्यादा टाइम ले रही है सेम जर्नी के लिए। तो आपको इसके अंदर क्या करना है, आपको करना है सब्ट्रैक्ट। आपको क्या करना है, subtract. Look at the solution. पहले आपको फोर आवर्स और फोर्टी टू मिनट्स जो आपकी बस वाली जर्नी का टाइम है वो लिखना है। उसके नीचे आपको लिखना है ट्रेन वाली जर्नी का टाइम जो है आपका थ्री आवर्स और फिफ्टी मिनट्स। अब आपको इन दोनों को करना है सब्ट्रैक्ट। तो बेटा वही प्रोसीजर आपको यूज़ करना है जो मैंने अभी सब्ट्रैक्शन में समझाया था। पहले आप चेक करेंगे कि मिनट्स के अंदर पहले मिनट्स को सब्ट्रैक्ट करना है, तो मिनट्स में ऊपर बड़ा नंबर होना चाहिए। इधर टू है, नीचे जीरो है, तो ईजिली सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। अब इधर फोर है और इधर फाइव है, तो ऊपर छोटा नंबर है। अब ये अपने बराबर वाले आवर से one number one hour borrow करेगा। तो इधर फोर है, ये हो गए थ्री आवर्स और इधर से वन आवर इधर चले गए। अब वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स। तो आपको फोर्टी टू के अंदर सिक्सटी ऐड करने हैं, आपको फोर्टी टू के अंदर सिक्सटी प्लस करने हैं, तो आपका आंसर आएगा वन हंड्रेड टू। तो टू तो मैंने इधर ही लिख दिया और ये जो टेन है ये इसके ऊपर आ जाएगा पूरा टेन। टू में से जीरो सब्ट्रैक्ट किया टू, टेन में से फाइव सब्ट्रैक्ट किया फाइव और थ्री में से थ्री सब्ट्रैक्ट किया तो जीरो, जीरो आ गया ये आंसर। तो आपका आंसर आया फिफ्टी टू मिनट्स। जो आपकी बस है वो फिफ्टी टू मिनट्स एक्स्ट्रा लेती है एज कंपेयर टू ट्रेन।